नमस्कार, very good morning to all of you, मैं हूँ श्वेता छा, बड़े दिनों बाद आपसे मुलकात को रही है, आपको भी ऐसा लग रहा होगा क्योंकि मुझे कई बार ट्विटर पे और दूसरे सोचल मीडा अकाउंट्स पे ये बात आई थी कि आप लाइब का बारे हो, लेकिन हाँ कई बार होता है, एक लंबा समय लग जाता है, किनी वजों से, लेकिन हाँ एक बार फिर से हम जोड़ाएं हैं और रोज आपसे इसी समय पर मुलकात होगी, ये भी मैं आपको बता दू, योगि दस बज़े, हाला कि आज भी हम थोड़ा देर हैं, दस बज़ कर दस मिनट हो रहा है, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूँगी कि दस बज़े रोज सुभे की, जितनी भी बड़ी खबरे हैं और जो पूरी डेवलापिंग खबरे होगी, पूरे दिन की, उन खबरों के साथ मैं आपसे मुलकात किया करूँगी, इन तमाम हमारे सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म्स प दे करके आपको ध्यान रखने की जरुवत है, एक आखरी खबर मैं आपको बता दूँ जो कि इंडिया व्सिस इंग्लेंड, स्पोर्ट से रिलेटेड ये जो खबर सामने आई है, तीसरे टेस्ट की पहली पारी में मैं साथ रन बनाकर विराट कोली जो है, वो आउट हो गय है, उनके बल्ले से बहुत रन भी निकले है पहले, लेकिन क्या है ना, कि जब आप खुदी मैदान में उतरते हैं और आप कहते हैं कि भई, जब आप मैदान में उतरते हैं, तो आपके इगो को आपको अपनी जेब में रखना चाहिए, ये दरसल विराट कोली नहीं ये जा रही है, क्योंकि वो जिस तरह का उनके खेल का प्रदर्शन देखा जा रहा है, महसाथ रन बनाकर उनका आउट हो जाना, अब ऐसे में जो पूर्व क्रुकेटर है, मनिंदर सिंग, उन्होंने ही ये बात कही है, मनिंदर सिंग ने कि भई, दरसल कोली को ही इस बात को ध् टाइम स्पेंट करना चाहिए, और जादा टाइम स्पेंट करेंगे तो जादा बेहदर वो खेलेंगे, तो इस तरह की कुछ खास अच्छी खबर खेल के मरदान से हमारे सामने नहीं आई है, तो कुल मिलाके आपका दिन शुब हो, हम यही चाहेंगे, और तमाम बड़ी जैसा कि मैंने आपको बताया, दिन भर की बड़ी खबर और जो भी डेवलप्मेंट्स आगे होगी, उन खबरों को लेकर मैं रोज आपके साथ 10 बजे रोज सुबह जुड़ा करूंगी, तो बने रहे हमारे साथ हमारे तमाम सोचल मीदिया प्लाटफॉर्म और आज तक के स तक किया